आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं MNS NEWSLIVE, आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मर्शी। तो आइए जानते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। उससे पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। जी ट्वेंटी समिट में हुई घोषणा से तिलमिलाकर हमास ने किया इजरायल पर हमला, बाइडेन का बड़ा खुलासा। अमेरिका के लेविस्टन में ताबड़तोड़ फायरिंग, बाईस लोगों की मौत, कई लड़ रहे मौत से जंग। सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू की बिगड़ी तबीयत, पेट दर्द की शिकायत के बाद आधी रात अस्पताल में भर्ती, डॉक्टरों ने किए मेडिकल टेस्ट। आइए अब जानते हैं खबर को विस्तार से। जी ट्वेंटी समिट में हुई घोषणा से तिलमिलाकर हमास ने किया इजरायल पर हमला, बाइडेन का बड़ा खुलासा। दरअसल अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने हमास और इजरायल के बीच हो रही जंग की शुरुआत होने का एक कारण जी ट्वेंटी समिट में हुई एक बड़ी घोषणा को बताया है। बाइडेन ने कहा कि उन्हें विश्वास है कि हमास द्वारा इजरायल पर आतंकवादी हमला करने का एक कारण हाल ही में नई दिल्ली में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान महत्वाकांक्षी भारत मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारे पर की गई घोषणा थी। यह गलियारा पूरे क्षेत्र को रेल मार्ग के नेटवर्क से जोड़ने का काम करने वाला है। बता दें कि सात अक्टूबर को फिलिस्तीन के आतंकवादी समूह हमास द्वारा इजरायल पर किए गए हमलों में चौदह सौ से अधिक लोग मारे गए हैं। इस हमले के बाद इजरायल ने हमास के खिलाफ बड़े पैमाने पर जवाबी कार्रवाई शुरू की है। नजर डालते हैं अगली खबर पर। अमेरिका के लेविस्टन में ताबड़तोड़ फायरिंग, बाईस लोगों की मौत, कई लड़ रहे मौत से जंग। दरअसल बुधवार देर रात अमेरिका के लेविस्टन में एक व्यक्ति ने ताबड़तोड़ गोलियां बरसा दी। इस गोलीकांड में अब तक बाईस लोगों की मौत हो गई है। इस घटना के बाद से राज्य में अराजकता की स्थिति बनी हुई है। समाचार एजेंसी एपी के अनुसार दो कानून प्रवर्तन अधिकारियों ने बताया कि इस घटना में दर्जनों लोग घायल हुए हैं। लेविस्टन पुलिस ने इससे पहले फेसबुक पोस्ट में कहा था, लगभग चार मील दूर एक बॉलिंग एली, स्कीम एजेंस बार और ग्रिल तथा स्पेयर टाइम रिक्रिएशन में एक शूटर लोगों पर ताबड़तोड़ फायरिंग कर रहा है। एंड्रोस्कोगिन काउंटी शेरिफ कार्यालय ने अपने फेसबुक पेज पर संदिग्ध की दो तस्वीरें जारी की, जिसमें एक बंदूकधारी अपने कंधे पर हथियार उठाए हुए गोलीबारी कर रहा है। अमेरिकी पुलिस के अनुसार गोलीबारी करने वाला व्यक्ति मानसिक रूप से बीमार है और वो शूटिंग में ही ट्रेनिंग देता था। शूटर का नाम रॉबर्ट कार्ड बताया जा रहा है। बता दें कि घटना की जानकारी राष्ट्रपति जो बाइडेन को दी दी गई है। नजर डालते हैं अगली खबर पर।
सीएम सुखविंदर सिंह सुक्खू की बिगड़ी तबीयत, पेट दर्द की शिकायत के बाद आधी रात अस्पताल में भर्ती, डॉक्टरों ने किया मेडिकल टेस्ट। दरअसल हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू की तबीयत अचानक बिगड़ गई है। उन्हें आधी रात करीब ढाई बजे अस्पताल लाया गया है। शिमला के इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज एवं अस्पताल में उपचार के लिए उन्हें भर्ती कराया गया है। जानकारी के मुताबिक आधी रात उनकी तबीयत खराब हुई थी। पेट में दर्द के कारण मुख्यमंत्री को फौरन अस्पताल में इलाज के लिए दाखिला कराया गया, जिसके बाद डॉक्टर ने अल्ट्रासाउंड किया। हालांकि सीएम की अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट सामान्य आई है और उनकी स्वास्थ्य स्थिति स्थिर है। डॉक्टरों ने उनकी सभी मेडिकल जांच की और रिपोर्ट सामान्य है। डॉक्टरों का कहना है कि उन्हें निगरानी में रखा गया है और आगे की जांच कर रहे हैं। अभी मुख्यमंत्री अस्पताल में ही भर्ती रहेंगे। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल में देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टा, ट्विटर, फेसबुक और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त हो चुका है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखेंगे देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।